Hello Everyone, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे NEP 2020 हमारी राष्ट्रीय शिक्षा नीति के MCQs को। आप चाहे किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, ये एक ट्रेंडिंग टॉपिक है आने वाले सभी एग्ज़ाम्स में। आप CTET की तैयारी कर रहे हैं, htet, uptet, rtet, DSSSB, kvs, nvs, किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, राष्ट्रीय शिक्षा नीति एक ट्रेंडिंग टॉपिक है और बहुत ज़्यादा प्रश्न जो हैं वो इस टॉपिक से पूछे जा रहे हैं। अगर हम बात करें आपकी CTET प्रीवियस जो आपका एग्जाम हुआ था 2021 दिसंबर के अंदर जनवरी में, उसमें काफ़ी ज़्यादा प्रश्न जो हैं वो आपकी NEP 2020 से पूछे गए थे। तो यहाँ मैंने उन प्रश्नों को भी शामिल किया है और साथ ही साथ जो आपका पैटर्न है प्रश्नों को पूछने का, उस पर आधारित भी प्रश्न यहाँ पर जो है यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। तो कंप्लीट वीडियो को देखिएगा, आपके मैक्सिमम जो सवाल हैं इस NEP से जुड़े हुए MCQs जो भी इंपॉर्टेंट है वो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। तो ये तो आपने बिल्कुल रट लेने हैं कि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। तो चलिए बिना किसी तरीके स्टार्ट करते हैं हम अपना वीडियो। तो यहाँ पर MCQs को सॉल्व करने से पहले हम NEP 2020 जो आपकी राष्ट्रीय शिक्षा नीति है 2020, इसके कुछ जो की पॉइंट्स हैं आपको इनको रिकॉल कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपकी ये स्वतंत्र भारत की तीसरी शिक्षा नीति है। इससे पहले आपकी 1968 और 1986 के अंदर जो है आपकी पहली और दूसरी शिक्षा नीति को लाया गया था। इसके अलावा लगभग 34 वर्षों बाद जो है शिक्षा नीति को लाया गया है, जिसमें कि आपकी देश की जीडीपी के 6% जो हिस्सा है उसका निवेश करने का लक्ष्य रखा गया है। और इसके साथ ही जो इसके अध्यक्ष रहे हैं वो आपके इसरो के जो पूर्व वैज्ञानिक रह चुके हैं वो हैं डॉक्टर के कस्तूरीरंगन की अध्यक्षता में जो है इसको तैयार किया गया था। तो यहाँ पे ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं और इसके अंदर हमने पढ़ा था प्रीवियस डिटेल वीडियो में कि आपकी जो एमएचआरडी मिनिस्ट्री है, एमएचआरडी मिनिस्ट्री है, इसका नाम बदलकर जो है वो शिक्षा मंत्रालय यानी कि एजुकेशन सिस्टम करने की बात कही गई है। तो ये कुछ बेसिक हैं, ये आपको बहुत ही वन लाइनर थे इसलिए मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिए। बाकी जो भी आपको प्रश्न मिलेंगे वो डिटेल मिलेंगे और इसमें जो प्रीवियस आपके सवाल आ चुके हैं CTET के अंदर वो भी शामिल हैं। तो चलिए यहाँ पे पहला प्रश्न हम शुरू करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सुधार NEP 2020 में शामिल किया गया था या किया गया है, आप लिख सकते हैं इसको। समान और समावेशी शिक्षा, सभी स्तरों पर सार्वभौमिक पहुंच सुनिश्चित करना, रचनात्मक अधिगम या फिर उपयुक्त सभी। तो देखिए मैं आपको हमेशा की तरह फिर से यहाँ पर एक बात यही कहूँगी कि आप प्रश्न को बहुत अच्छे ढंग से पढ़ें, उसके बाद जो ऑप्शंस हैं उनको अच्छे ढंग से पढ़ें और उसमें जो बेस्ट है आपने वो ऑप्ट करना है। ठीक है, तो समान और समावेशी शिक्षा की बात करती है, बिल्कुल सही बात है। सार्वभौमिक पहुंच सुनिश्चित करना है, रचनात्मक अधिगम। तो यहाँ पे क्या आपका जो आंसर हो जाएगा इसमें सबसे बेस्ट है आपका ऑल ऑफ the above यानी कि उपयुक्त सभी। ठीक है, तो ये फर्स्ट का जो है आपका ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका प्रश्न नंबर दो, नई शिक्षा नीति स्वतंत्र भारत की कौन सी शिक्षा नीति है? तो जैसे कि मैंने आपको भी बताया कि ये हमारी तीसरी शिक्षा नीति है। पहली हमारी 1968 में आई थी, दूसरी हमारी 1986 में आई थी, जिसमें कि 1992 में भी बदलाव किए गए थे, ठीक है। और जो है ये हमारी तीसरी शिक्षा नीति है जिसको हम NEP 2020 से एब्रीवेट यहाँ पर कर रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर तीन, राष्ट्रीय शिक्षा नीति वर्तमान के वर्तमान की टेन प्लस टू की स्कूली व्यवस्था के स्थान पर किस ढांचे की अनुशंसा करती है? तो यहाँ पे स्कूली व्यवस्था की बात हुई है। तो जैसा कि हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं डिटेल वीडियो में, पहले आपका जो सिस्टम था स्कूली व्यवस्था का वो टेन प्लस टू था। यहाँ पर एक से दस की आप शिक्षा ग्रहण करते थे और आपकी ग्यारहवीं बारहवीं ये होती थी आपकी twelfth, eleven twelfth plus two जिसको हम कहते थे। तो जो आपकी न्यू शिक्षा नीति है उसमें क्या है आपका, अगर आपने वो वीडियो देखा होगा या आपने इस चीज़ को पहले पढ़ रखा है तो आप ज़रूर यहाँ से जो है ऑप्शन को सही को ऑप्ट कर पाएंगे। तो ये है हमारा ऑप्शन नंबर डी, five plus three plus three plus four, जिसमें कि आपका ये है आपका फाउंडेशनल स्टेज, सेकंड है आपका प्रिपरेटरी स्टेज, थर्ड है आपका मिडिल स्टेज और फोर्थ है आपका क्या, सेकेंडरी स्टेज, ठीक है। ये आपका पाँच साल का है, ये तीन साल का है, ये भी तीन साल का है और ये चार साल का है। और कक्षाएं किस तरह से यहाँ पर डिवाइडेड हैं, यहाँ पर आपकी आंगनवाड़ी से लेकर क्लास टू तक है, ठीक है। यहाँ पर आपकी थर्ड से फिफ्थ है, यहाँ पर आपकी सिक्स टू एट्थ है और यहाँ जो लास्ट स्टेज है आपकी सेकेंडरी जिसको हम कह रहे हैं, ये आपकी हो गई अब नाइन्थ टू ट्वेल्थ क्लास, ठीक है। तो ये आपका तीन से अट्ठारह वर्ष की पूरी जो ये यहाँ पे ढांचा है वो इस इस तरीके से है कि जो बच्चा है वो अब तीन साल का दाखिल होगा और जब वो ट्वेल्थ क्लास पास करेगा तो उसकी उम्र जो होगी वो अट्ठारह वर्ष होगी। तो तीन से अट्ठारह साल तक की जो जो स्कूली ढांचा है वो तीन से अट्ठारह वर्ष तक के बच्चों को के लिए बनाया गया है, जो हमारा ढांचा ये है, ठीक है। तो आपको एज भी पता होनी चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, NEP 2020 के अनुसार ECCE का पूर्ण रूप क्या है? तो अगर यहाँ पे आप जानेंगे ECC early childhood care and education जो है इसका यहाँ पे फुल फॉर्म पूछा गया है। तो यहाँ पे फुल फॉर्म आप देखेंगे तो इंग्लिश में होगा तो आपको इजीली पता चल जाएगा, ठीक है। तो प्राथमिक कक्षा में देखभाल करने वाले बच्चों की शिक्षा, बाल शिक्षा की प्राथमिक कक्षाएं, बाल्यावस्था की देखभाल के लिए शिक्षाएं या फिर प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल एवं शिक्षा। तो यहाँ पे जो है डी ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट है। अगर कुछ बच्चे यहाँ पे नर्सरी टीचर के होंगे, नर्सरी टीचर ट्रेनिंग जिसको हम बोलते हैं, तो उसको यहाँ पर ECC भी हम बोलते हैं, ठीक है। Early childhood care and education, जिसका महत्व बहुत ज़्यादा NEP 2020 आने से महत्व बहुत बढ़ जाएगा और बढ़ भी गया है, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो पूर्ण रूप है इसका वो ये है हमारा, ठीक है। और जो ये वाले टीचर होंगे ये आपकी जो फर्स्ट स्टेज है जिसको हम फाउंडेशनल स्टेज बोल रहे हैं, ठीक है, जहाँ पर बच्चा स्टार्टिंग के पाँच साल निकालेगा, वो ये वाले टीचर्स ही उन बच्चों को यहाँ पे पढ़ाएंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है हमारा, आपने चीज़ों को कनेक्ट भी करना है जो प्रीवियस पढ़ा है उससे, ठीक है। सिर्फ क्वेश्चन देख के आपने टिक नहीं करना, जो प्रीवियस चीज़ है, अगर आप ये पढ़ रहे हैं ई सी सी ई, तो आपको ये चीज़ें पता होनी चाहिए कि ये जो लेवल है ये किस लेवल के बच्चों को ये पढ़ाएंगे, ये टीचर्स जो होंगे, ठीक है। तो ये चीज़ें आपके दिमाग में ऑटोमेटिक कनेक्ट होनी चाहिए। इसके अलावा यहाँ पे नेक्स्ट प्रश्न है आपका, राष्ट्रीय शिक्षा नीति NEP 2020 किसकी सिफारिश करता है? तो देखिए यहाँ पे मैं आपको एक बात बता दूं, जो भी हमारी शिक्षा नीति है, चाहे वो ये है या इससे पहले की दो रही हैं वो हो, कोई भी शिक्षा नीति हमारी जो है ये चीज़ों को सिर्फ क्या कर रही हैं, रिकमेंड कर रही हैं। सिफारिश यहाँ पे इस तरह के जो लिखा था ना प्रश्नों में कि सिफारिश करती है या किस चीज़ के लिए रिकमेंड रिकमेंडेशन दे रही है, क्या रिकमेंड कर रही है, तो ये चीज़ों की सिफारिश करती है हमारी शिक्षा नीति जो भी है, ठीक है। इसको हम जब लागू किया जाएगा उसके बाद जो स्टेट है स्टेट है वो इन चीज़ों को लागू करेगी, ठीक है। लेकिन जो आपको पता होगा जो शिक्षा है ये हमारा कैसा सब वो है सब्जेक्ट है, ये आपका कॉन्करेंट लिस्ट का है, यानी कि आपकी जो समवर्ती सूची है उसका हिस्सा है। अगर आप थोड़ी भी राजनीति विज्ञान की जानकारी रखते होंगे, थोड़ा थोड़ा भी आपको इस चीज़ का नॉलेज होगा, तो आपको पता होगा कि जो शिक्षा है ये हमारा विषय किसका है, ये हमारी कॉन्करेंट लिस्ट है, यानी कि समवर्ती सूची का हिस्सा है, जिस पर कि आपका केंद्र और स्टेट यानी कि आपका केंद्र और जो राज्य सरकार है दोनों ही इस पर कानून बना सकती हैं, ठीक है। तो ये दोनों ही कानून बना सकती हैं, तो यहाँ की सिफारिशें मानना ना मानना स्टेट के हाथ में है, ठीक है। जैसे आज भी बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो बहुत सारी स्टेट में न्यू NEP में जो रिकमेंडेशन दी गई हैं उसके अकॉर्डिंग चल रही हैं। जैसे कि अगर मैं दिल्ली की बात करूँ, ये पीछे जो हमने पढ़ा है यहाँ पर ईसीसी, ये चीज़ें जो पढ़ी है ना कि भाई ईसीसी और ये थ्री प्लस एडमिशन अब स्टार्ट होगा, तो दिल्ली के अंदर ये चीज़ें ऑलरेडी अभी हो रही हैं, ठीक है। दिल्ली में जो गवर्नमेंट स्कूल्स हैं वहाँ पर जो फर्स्ट एडमिशन होता है बच्चे का वो थ्री प्लस होता है, ठीक है। वो बच्चा पहले नर्सरी में जाता है, फिर केजी में जाता है, ठीक है, फिर वो फर्स्ट में जाता है, इस तरह से चीज़ें आगे बढ़ती हैं। तो लेकिन NEP में जो है इनको अब यहाँ पर नेशनल लेवल पर लागू किया जाएगा, ठीक है। तो प्रश्न नंबर पाँच क्या कह रहा है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति NEP 2020 किसकी सिफारिश करती है? बहुभाषावाद, एक भाषावाद, पाठ्यक्रम का मानकीकरण या फिर आकलन का मानकीकरण। तो यहाँ पे एक भाषावाद का तो बिल्कुल नहीं करती, अगर आपको पता होगा तो थ्री लैंग्वेज फार्मूला जो है वो इसमें दिया गया है, जो कि पहले भी दिया जा चुका है। इसके अलावा पाठ्यक्रम का मानकीकरण तो बिल्कुल नहीं है ऐसा, पाठ्यक्रम का मानकीकरण नहीं है यहाँ पे, पाठ्यक्रम को लचीले बनाने की बात की कही गई है, और आकलन का मानकीकरण ऐसा भी नहीं है, ठीक है। बहुभाषावाद की यहाँ पर बात हुई है, जिसमें कि प्राइमरी लेवल पर आपको जो है मातृभाषा में शिक्षा दी जाए, उसके बाद जो है आपकी एक और भाषा जो है उसमें आप उसको चेंज कर सकते हैं। आपको यहाँ पे थ्री लैंग्वेज जो फार्मूला दी है तो इसमें अलग अलग लेवल पे अलग अलग भाषाओं का प्रयोग करके बच्चे सीख सकते हैं। लेकिन जो इन्होंने मैंडेट के लिए कहा है कि प्राइमरी, एटलीस्ट प्राइमरी शिक्षा जो है बच्चों को वहाँ की लोकल लैंग्वेज या उनकी मातृभाषा, क्षेत्रीय भाषा जो भी बच्चे आसानी से समझ सके उसमें देनी ही देनी है आपने, ठीक है। लेकिन ये मैंडेटरी नहीं है, मैं फिर से बता रही हूँ, पर आपने जो आपने प्रश्न करने हैं वो अकॉर्डिंग टू NEP करने, तो यहाँ पे आप इस तरह से ही करेंगे। उसके बाद है प्रश्न नंबर छः, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 किस पर बल देती है? किस पर बल देती है भाई? परीक्षा के लिए पढ़ना, स्मरण आधारित पढ़ना, अभ्यास और ड्रिल, या फिर वैचारिक तार्किक समझ। तो परीक्षा के लिए पढ़ना ऐसा कभी भी कोई भी शिक्षा नीति नहीं नहीं कहा। स्मरण आधारित शिक्षा, रटंत प्रणाली या रोट लर्निंग पर कभी भी बात कोई भी शिक्षा नीति नहीं करती, इसको खत्म करने की बात ही हमेशा की जाती है। अभ्यास और ड्रिल भी इसका आंसर नहीं है कि बार बार चीज़ों को जो है सिर्फ रिपीट करना, ये करना। तो इसमें जो जो मेन है वो है आपका वैचारिक तार्किक समझ, ठीक है, जिसकी हमने पहले भी डिस्कशन किया है। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है। या फिर यहाँ पर आपका लिखा हो सकता था आलोचनात्मक समझ, कंसेप्चुअल लर्निंग, ठीक है, इंग्लिश में लिखा होगा आपका। तो कंसेप्चुअल लर्निंग जो है बच्चे की वो विकसित करनी है, उस पर बल देना है, ठीक। नेक्स्ट है आपका जो ये वाले ऑप्शंस होते हैं आपके, जैसे परीक्षा के लिए पढ़ना या स्मरण यानी कि रटना, ये चीज़ें आपकी पहले ही गलत हो जाती हैं, ठीक है। नेगेटिव को आप पहले ही हटा दें तो आप इजीली जो है वो राइट आंसर को ऑप्ट कर पाएंगे। नेक्स्ट है आपका नई शिक्षा नीति मुख्य रूप से दो पहल करने की बात करती है, कौन सी है वो दो पहल, ठीक। पहले है आपका अधिक से अधिक स्कूल खोलना। नई शिक्षा नीति कह रही है कि अधिक से अधिक स्कूल खोलना है। बच्चों की स्कूल में वापसी, पाठ्य पुस्तकों की महत्व की बात कही गई है कि ऐसा हुआ है। ड्रॉप आउट को कम करना, ठीक है। तो ड्रॉप आउट क्या होता है मैं आपको बता चुकी हूँ पहले भी कि बच्चे जो स्कूल आकर कुछ क्लासें पास करते हैं और छोड़कर चले जाते हैं, उसको हम ड्रॉप आउट कहते हैं। तो यहाँ पे जो नई शिक्षा नीति है उसकी मुख्य जो दो पहले हैं वो हैं आपकी ये दो पहल जो है मैं बता चुकी हूँ प्रीवियस में भी, आपके जो बच्चे हैं उनको स्कूल में वापस लाना है, जो बच्चे स्कूल छोड़ के चले जाते हैं उनको स्कूल में वापस लाना है, यानी कि हंड्रेड परसेंट यानी कि सकल नामांकन की बात की गई है दो हज़ार तीस तक, ठीक है। और ड्रॉप आउट को कम करना है, जो ड्रॉप आउट है बच्चे छोड़ छोड़ के चले जाते हैं स्कूलों को, उनको कम करना है, ठीक है। ये दो जो पॉइंट्स हैं आपके ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सेकंड एंड फोर्थ कहाँ पर है? सेकंड एंड फोर्थ है आपका ऑप्शन नंबर बी, तो ये वाला आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद है आपका प्रश्न नंबर आठ, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार मूल्यांकन का उद्देश्य क्या है? तो मूल्यांकन जैसा कि आप सभी जानते हैं इवैल्यूएशन असेसमेंट होता है, तो इसका मुख्य उद्देश्य क्या है?
रटने की क्षमता का परीक्षण, तो यहाँ रटना शब्द आ गया तो ये तो पहले ही आपका गलत हो जाएगा। पुनरुत्पादन व याद करने की क्षमता को नापना, तो याद करना भी हमें कुछ यहाँ पे उसका भी असेसमेंट नहीं करना। बच्चों को सीखने की प्रक्रिया में मदद करना, ठीक, या फिर पूरे देश में बच्चों की तुलना करने के मापदंड बताना, तो हमें बच्चों की यहाँ पे तुलना भी किसी से नहीं करनी, हमें नहीं बताना कि कौन सा बच्चा किस बच्चे से ज़्यादा बेहतर है या नहीं है, ये किस कंसेप्ट को ही ख़त्म करना है, ठीक है। तो यहाँ पे जो उद्देश्य है वो है बच्चे को सीखने की प्रक्रिया में मदद करना, ठीक है। ये जो नई हमारी शिक्षा नीति है इसके अनुसार हमारा ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट है। अगला प्रश्न है आपका क्वेश्चन नंबर नाइन, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार अधिगम कैसा यानी कि होना चाहिए, ये पूछा गया है। अधिगम कैसा होना चाहिए? विषय वस्तु अभिमुखी होना चाहिए, यानी कि सिर्फ विषय वस्तु की तरफ ध्यान दिया जाना चाहिए। जो अधिगम है, अधिगम यानी कि लर्निंग जो बच्चे को करवाई जा रही है वो सिर्फ विषय वस्तु से जुड़ी होनी चाहिए, या फिर पाठ्य पुस्तक केंद्रित होना चाहिए, यानी कि सिर्फ पाठ्य पुस्तकों से ही जो बच्चे को आप पढ़ा रहे हैं वो चीज़ें बच्चे लर्न कर रहे हैं, उसका अधिगम कर रहे हैं, सीख रहे हैं, ऐसी होनी चाहिए। या फिर प्रयोगात्मक होनी चाहिए या व्यवहारात्मक होनी चाहिए। तो I hope आपने इसका आंसर सही चुना होगा। इसका सही आंसर है आपका प्रयोगात्मक, यानी कि एक्सपीरियंशियल लर्निंग होनी चाहिए, लर्निंग बाय डूइंग के आधार पर बच्चा सीखे, बच्चा चीज़ों को कर कर सीखे, ठीक है। रटा रटाया ज्ञान या फिर सिर्फ पाठ्य पुस्तकों के माध्यम से नहीं, बच्चा अपने अनुभव से सीखे, प्रयोग कर कर सीखे, ठीक है। एक्सपीरियंशियल लर्निंग बच्चे की होनी चाहिए जिससे कि बच्चे का रचनात्मक विकास भी हो सके, ठीक है। अगला प्रश्न है आपका, ये सभी प्रश्न आपके जो है वो पूछे जा चुके हैं और बहुत सारे प्रश्न इसमें नए शामिल है, तो हर एक जो सवाल है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। अगला प्रश्न है आपका, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार मूल्यांकन का उद्देश्य किसकी जानकारी देता है? ठीक है, मूल्यांकन का उद्देश्य किसकी जानकारी देता है ये यहाँ पर पूछा गया है। तो भाई किसकी जानकारी देता है मूल्यांकन? विद्यार्थी को कक्षा कक्ष में व कक्षा के बाहर कैसे सहायता दी जा सकती है, तो क्या ये आपका सही है? या फिर विद्यार्थी का उसके सहपाठियों की तुलना में प्रदर्शन। अब तुलना यहाँ पे शब्द आ गया तो ये क्या है? गलत है, रॉन्ग है, किसी की तुलना हमें किसी से नहीं करनी, ठीक। विद्यार्थी के सीखने में कमियां व अभाव ताकि उसकी असफलता की पृष्ठ की पहचान की जा सके। तो यहाँ पे जो है ये वर्ड्स गलत हैं। अगर हमें जो है उसकी कमियां या अभाव को यहाँ पे आंकना नहीं है, ठीक है, हमें तो ये देखना है कि बच्चे ने क्या सीखा। उसके बाद है विद्यार्थी की रटने की क्षमता की जानकारी, तो ये तो पहले ही गलत हो जाता है, रटना शब्द यहाँ पे आ गया, उसकी जानकारी हमें थोड़ी ना लेनी है कि बच्चे ने क्या चीज़ें रटी हैं और वो चीज़ें हमें असेस करनी है, ये ऐसा भी नहीं है। तो यहाँ पे जो मूल्यांकन का उद्देश्य है वो ये है कि विद्यार्थी को कक्षा कक्ष में व कक्षा के बाहर कैसे सहायता दी जा सकती है, यानी कि उसको जो भी पढ़ने में समस्या है या फिर जो भी परेशानी है उसकी हेल्प कैसे की जा सकती है उसके उसके अधिगम को बेहतर बनाने में, ठीक है। इसलिए हमें यहाँ पे मूल्यांकन करना है, असेसमेंट करना है।
ठीक है, आपने निदानात्मक उपचारात्मक पढ़ा होगा, जो मूल्यांकन वो इसी से जुड़ा हुआ है। तो इसका ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपका, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार शिक्षा को शिक्षा को आगे क्या है, कैसा होना चाहिए, शायद ये होगा। ठीक है, शिक्षा को कैसा होना चाहिए, केवल पूर्व निर्धारित विषय वस्तु पर केंद्रित होना चाहिए, यानी कि पहले जो चीज़ें पढ़ी हैं केवल उस पर आधारित होना चाहिए। समस्या समाधान पर केंद्रित होना चाहिए, अधिगमकर्ताओं में गहन चिंतन का विकास करना चाहिए, या अन्वेषण निर्धारित व खोज आधारित होनी चाहिए। तो देखो ये तो बहुत ही क्लियरली आपको पता चल रहा है कि ऑप्शन नंबर बी और ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट है। ठीक है, पर दो ऑप्शन तो यहाँ पे है नहीं, तो इसके अलावा और कौन सा सही है आपका? तो केवल पूर्व निर्धारित विषय वस्तु पर केंद्रित होना चाहिए, तो ये तो बिल्कुल भी नहीं है, ये बिल्कुल श्योर है। तो भाई फर्स्ट कट गया तो कौन से रह गए लास्ट के तीन, सेकंड थर्ड एंड फोर्थ। तो सेकंड थर्ड एंड फोर्थ ये है आपका ऑप्शन नंबर ए में। ठीक है, बच्चे की जो शिक्षा है राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अनुसार, एक तो वो खोज आधारित होनी चाहिए, ठीक है, अन्वेषण पर आधारित होनी चाहिए, प्रयोगात्मक आधारित होनी चाहिए। यहाँ पे अगर प्रयोगात्मक शब्द होता तो भी सही होता, या उसका रचनात्मक विकास होना चाहिए तो भी सही होता। ठीक है, अधिगमकर्ताओं में गहन चिंतन का विकास, जो कि इसका मतलब है आपकी आलोचनात्मक चिंतन से है। ठीक है, समस्या समाधान केंद्रित होना चाहिए कि बच्चे को हम कैसे फैसिलिटेट कर सकें, ये हमें पता होना चाहिए उसके असेसमेंट से, उसकी ऐसे शिक्षा होनी चाहिए। सिर्फ जो ऑप्शन नंबर ए है यहाँ पे ये गलत है, बाकी सब यहाँ पर सही हैं, तो यहाँ पर आपका ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नई शिक्षा नीति 2020 के अनुसार प्राथमिक कक्षाओं कक्षा एक से पाँच के लिए निम्न में से क्या स्तर होगा? बहुत ही अच्छा यहाँ पे ये क्वेश्चन है, तो इससे हमारा रिवीजन फिर से हो जाएगा। आपका क्या है, जो नया आधार है वो है आपका five plus three plus three plus four, तो ये है आपका जो फर्स्ट फाउंडेशनल फाउंडेशनल स्टेज है वो ये है, ये आपका प्रिपरेटरी है, ये आपका मिडल है और ये आपका सेकेंडरी है। तो यहाँ पे एक से कक्षा पाँच का पूछा है ना, तो आप कैसे जवाब देंगे इसका, आपका क्या सही होगा? देखिए यहाँ पे कक्षा दो तक बच्चा पढ़ेगा ना, कक्षा एक और कक्षा दो, और इसके अलावा आंगनवाड़ी जो है आपका वो वाला आ जाएगा तीन साल। अब जो ये तीन साल है, यहाँ पे बच्चा कौन सी क्लास पढ़ रहा था, थर्ड टू फिफ्थ क्लास। तो यहाँ पे क्योंकि एक से पाँच पूछा है तो यहाँ पे दो लेवल हम बच्चे के यहाँ पे दो लेवल होंगे, उसके बाद ही वो कक्षा पाँच तक की जो शिक्षा है उसको ग्रहण करेगा। तो कौन कौन से हैं दो लेवल आपके हो जाएगा, ये बुनियादी स्तर और आरंभिक स्तर, यानी कि ये फाउंडेशनल स्टेज हो गई आपकी और ये हो गई आपकी प्रिपरेटरी स्टेज। तो ए और सी, ए और सी आपका ये सी में करेक्ट है, तो ये आपका करेक्ट हो जाएगा। इस तरह से ये प्रश्न जो है वो आपके जो सेकंड पेपर वाले हैं उनसे पूछा जा सकता है कि कक्षा छठी से आठवीं तक या कुछ इस तरह से पूछा जा सकता है के लिए जो है के अनुसार यहाँ पे ये हट जाएगा के अनुसार निम्न में से कौन सा स्तर होगा। ठीक है, तो कौन सा होगा आपका, ये हो जाएगा आपका मध्य स्तर, मिडल वाला है। ठीक है, तो ये इस तरह से भी चेंज करके पूछा जा सकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नई शिक्षा नीति 2020 में कौन सी भाषा की अनिवार्यता को कक्षा पाँच तक खत्म कर दिया गया है? तो कौन सी है लैंग्वेज आप, आपको पता होगा, क्या संस्कृत है, उर्दू है, हिंदी है या फिर अंग्रेजी है? तो इसका सही जवाब है आपका क्या, इंग्लिश। ठीक है, जो थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला है इसके अनुसार आप तीन लैंग्वेज बच्चे को पढ़ाएंगे, लेकिन प्राइमरी लेवल तक की जो आपकी लर्निंग है या जो अधिगम है, जो भी आपको पढ़ाना है बच्चे को, वो आपकी मदर लैंग्वेज होनी चाहिए, आपकी क्षेत्रीय लैंग्वेज होनी चाहिए, ठीक है, या आपकी जो भी बच्चे की आ, उस क्षेत्र की भाषा है वो होनी चाहिए। ठीक, तो यहाँ पे अंग्रेजी जो है उसकी अनिवार्यता को यहाँ पे ख़त्म कर दिया गया है। इसके अलावा थ्री लैंग्वेज फॉर्मूले में दो लैंग्वेज आपकी इंडियन होनी ज़रूरी है और एक लैंग्वेज जो है आपकी वो इंटरने आपकी इंटरनेशनल हो सकती है, अदर फॉरेन लैंग्वेज कोई भी हो सकती है। ठीक है, तो ये चीज़ भी आपने ध्यान रखनी है। ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि त्रिभाषा फॉर्मूले के अनुसार कितनी भाषाएं जो हैं वो भारतीय भारतीय भाषाओं को पढ़ाया जा जाना चाहिए। तो मिनिमम दो लैंग्वेज जो हैं वो आपकी भारतीय होनी चाहिए और एक भाषा आपकी और कोई हो सकती है। तो यहाँ पे जो अनिवार्यता को ख़त्म किया गया है पाँचवीं तक वो है अंग्रेज़ी। ठीक है, तो काफ़ी सारे लोग सोच रहे होंगे कि भाई आपके जो प्राइवेट स्कूल हैं वो अब कैसे करेंगे, ठीक है, या फिर उन वो किस मोड में जो है अब शिक्षा देंगे बच्चे को। तो देखिए मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, जो ये आपका है इसको इम्पोज नहीं करेंगे, पहली बात तो ये है। ठीक है, दूसरा आपका ये स्टेट लेवल भी जो है, स्टेट लेवल पर भी जो है एजुकेशन में आम हम जो है वो कानून बना सकते हैं, तो इसको लागू किया जाएगा लेकिन मैंडेटरी नहीं किया जाएगा। ठीक है, मैंडेटरी नहीं किया जाएगा। तो इसीलिए जो अंग्रेजी स्कूल हैं उनमें जो है बच्चा इंग्लिश में पढ़ेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। ठीक है, ये चीज़ मैंडेटरी नहीं की जा सकती क्योंकि स्टेट लेवल भी, स्टेट भी जो है इस पर कानून बना सकती है। समझ रहे हैं आप चीज़ों को, ये चीज़ भी आपको पता होना चाहिए। ठीक है, अगला प्रश्न है आपका क्वेश्चन नंबर 14, NEP 2020 में एक राष्ट्रीय मूल्यांकन केंद्र स्थापित करने का प्रस्ताव है, वो क्या नाम है उसका? तो इसका नाम पता ही होगा आपको, ये है आपका परख। ठीक है, ये एक राष्ट्रीय मूल्यांकन केंद्र या सेंटर जो है इसको स्थापित किया जाएगा, जो कि स्कूली स्तर पर किस तरह से बच्चों का मूल्यांकन करना है, क्या चीज़ें हैं, इसकी एक बॉडी यहाँ पे बनेगी जिसका नाम होगा परख। इसका फुल फॉर्म भी आप यहाँ पे याद कर लेंगे। नेक्स्ट है आपका नई शिक्षा, नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के ड्राफ्ट प्रारूप निम्नलिखित में से किसकी अनुशंसा करता है? तो पहली बात तो आपने इस तरह से बड़े से प्रश्न को देख के घबराना नहीं है।
ठीक है, काफ़ी आसान होगा ये प्रश्न। नई शिक्षा नीति के ड्राफ्ट प्रारूप में निम्न में से किसकी अनुशंसा करता है, ये पूछा है। तो वही पढ़िए, ए है आपका शिक्षा क्रम व शिक्षा शास्त्र रटने के बजाय बच्चों को सीखा कैसे जाए यह सिखाने में सक्षम बने। ठीक है, उसके बाद बी है आपका उन्नीसवीं सदी के लिए। अब भाई उन्नीस इक्कीसवीं सदी के बाद हम उन्नीसवीं सदी की तो बात करेंगे नहीं, ठीक है, कि उन्नीसवीं सदी के लिए कौशल ज्ञान व मूल्य को विकसित किया जाए, तो ये तो गलत हो जाएगा। उसके बाद उच्च माध्यमिक कक्षाओं में बच्चों को मातृभाषा में पढ़ाया जाए, तो मातृभाषा में तो पढ़ाना है, लेकिन कौन से कक्षाओं को, प्राथमिक कक्षाओं को, तो ये भी आपका क्या है, गलत हो जाएगा यहाँ पर। उसके बाद है आकलन बच्चे के सीखने व विकास में मदद करने वाला हो तथा रटने पर जोर देने वाला हो, यहाँ तक भी सीख है, ठीक है, लेकिन रटने पर जोर देने वाला तो नहीं होना ना, ये वाला यहाँ पर गलत हो जाएगा। तो कौन सा सही है आपका, ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है कि जो शिक्षण शास्त्र है, शिक्षा क्रम है, वो बच्चों को रटने के बजाय सीखा कैसे जाए या कैसे बच्चों को सिखाया जाए, इस चीज़ में जो है वो सक्षम बने। ठीक है, तो केवल ऑप्शन ए जो है वो यहाँ पर करेक्ट है, ध्यान से पढ़ेंगे आप, बाकी तीन ऑप्शन आपके क्या हैं, गलत हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वोकेशनल स्टडीज़ की शुरुआत किस स्टेज पर होगी? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये नई न्यू NEP जो है आपकी NEP 2020, उसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कब होगी आपकी, प्रारंभिक स्तर, स्तर पर, मध्य स्तर पर, माध्यमिक स्तर पर या फिर बुनियादी चरण आपका फाउंडेशनल स्टेज पर। तो सबसे पहले तो फिर से हम यहाँ पे याद कर लेते हैं आपका बुनियादी चरण कौन सा है, पाँच साल वाला, ठीक है। प्रारंभिक चरण है आपका तीन साल का, मध्य चरण है आपका तीन साल का और माध्यमिक या फिर सेकेंडरी है आपका चार साल का। तो five plus three plus three plus four, ठीक है, ये है आपका। तो यहाँ पे वोकेशनल स्टडीज़ की बात हुई है किस स्तर पर, मध्य स्तर पर, मिडल एज जो है आपका मिडल स्टेज है उस पर आपकी बात हुई है। और यहाँ पे क्लास कौन कौन सी है आपकी, sixth to to eighth class, यहाँ पर जो है आपको वोकेशनल स्टडीज़ दी जाएगी। साथ ही साथ वोकेशनल स्टडीज़ से मतलब यहाँ पर है कि बच्चे को ऐसे स्किल सिखाए जाएंगे जिससे कि वो आगे, जिसमें उसकी नॉलेज हो, मतलब जिसमें कि वो बच्चा कुछ सीख कुछ सीख सके, कुछ कर सके। जैसे कि अगर आपको पता होगा तो एंटरप्रेन्योरशिप जो प्रोग्राम्स हैं वो अभी भी स्कूलों में चल रहे हैं, जिसमें कि बच्चों को कुछ भी हम आगे करके बच्चा अपना जो है वो एक जीवन का वो कर सके, ठीक है, उसको किसी पर निर्भर ना रहना पड़े। कुछ इस तरह के स्किल्स जो हैं, अगर आप कंप्यूटर में अच्छे हैं तो उस चीज़ से रिलेटेड आपको नॉलेज दी जाएगी। अगर आप बागवानी में अच्छे हैं, कोई सिलाई कढ़ाई में अच्छा है, कोई आपके होम स्किल्स में अच्छा है, लाइफस्टाइल में अच्छा है, तो वो चीज़ें बच्चों को सिखाई जाएंगी। उस तरह का जो प्रोग्राम है वो उनको करवाया जाएगा और उनको इंटर्नशिप भी दी जाएगी, ठीक है। क्योंकि और इसके अलावा एक ये जो मैंने यहाँ पे पॉइंट लिखा ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी जो हाल फिलहाल में है वो कम, बहुत कम लेवल पे ये चीज़ें हो रही हैं, तो इनका टारगेट है कि 2025 तक 50% स्टूडेंट जो हैं, 50% जो है इसको स्टूडेंट नहीं, इनको 50% करने का लक्ष्य रखा गया है, जो अभी सिर्फ 5 से 10% है। ठीक है, 5 से 10% ही जो है वो इतना कराया, कराया जाता है वोकेशनल स्टडी, लेकिन जो है अब इतने बच्चों को जो है यहाँ पर वोकेशनल स्टडी का टारगेट रखा गया है। तो ये आपका 6 टू 8 होगा पहली बात तो, ठीक है। जो आपका लेवल होगा वो होगा मध्य स्तर यानी कि मिडिल, मिडिल स्टेज होगी, और जो इसका टारगेट रखा गया है वो 2025 तक इसको 50% करने का रखा गया है। ठीक है, तो ये एक नया, नई चीज़ है, काफ़ी अच्छी चीज़ है। इसके बाद है प्रश्न नंबर आपका 17, क्वेश्चन नंबर 17, दिव्यांग छात्रों के संदर्भ में निम्नलिखित में से किस प्रावधान को राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 द्वारा बढ़ावा नहीं दिया गया। ठीक है, यहाँ पे क्या पूछा है, बढ़ावा नहीं दिया गया। तो दिव्यांग आप जानते हैं कि कौन होंगे, जो स्पेशल, अ, किसी भी तरीके से अक्षम हैं किसी भी कार्य को करने में। ठीक है, अब वो मान लीजिए दिव्यांग छात्र ऐसे हो सकते हैं, किसी को हाथ में दिक्कत है, पैर में दिक्कत है, किसी तरह की कोई परेशानी है, ठीक है, तो वो फिर, अ, वो किस में आ जाते हैं, दिव्यांग छात्र होते हैं वो। अब यहाँ पे पूछा गया है कि किस चीज़ को बढ़ावा नहीं दिया गया, दिया गया, तो उपयुक्त इमारती ढांचा नहीं, ऐसा नहीं है, बल्कि अब जो है स्कूलों में जो रैम्प्स होते हैं, जैसे मान लीजिए कोई व्हील चेयर पे बच्चा है, दिव्यांग है, तो रैम्प्स बनाए जाते हैं ताकि, अ, मतलब जो इमारती है, इमारत है आपकी, वो बच्चों के लिए इस तरह की होनी चाहिए कि उन्हें किसी प्रकार की दिक्कत ना हो। ठीक है, फ्रेंडली होनी चाहिए। उसके बाद आपका है प्रत्येक विद्यार्थी के लिए एक शिक्षा और निजी शिक्षक, तो ये भी बिल्कुल क्या है, ये भी जो है वो बिल्कुल सही है। स्पेशल जो टीचर्स हैं उनको अब यहाँ पे रिक्रूट किया जाता है, जो स्पेशल चाइल्ड्स होते हैं उनके लिए। इसके बाद है अनिवार्य विशेष शिक्षा, अनिवार्य विशेष शिक्षा, ठीक है, तो अनिवार्य विशेष शिक्षा यहाँ पर ऑप्शन नंबर यहाँ पे बढ़ावा नहीं दिया गया, तो इस चीज़ को बढ़ावा नहीं दिया गया। ऐसा कुछ नहीं है कि उनको अनिवार्य या फिर मैंडेट है कि उनको कुछ अलग से पढ़ाना है, जो चीज़ें बाकी बच्चे पढ़ेंगे उनको भी वही चीज़ें यहाँ पर पढ़नी है, सेम चीज़ें हैं। उसके बाद है उपयुक्त तकनीक शिक्षा व नवाचार, तो ये तो बिल्कुल नहीं हो सकता। तो ये सारे क्या है हमारे पॉजिटिव पॉइंट है और ये आपका इसका आंसर है, सॉरी यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर 18, राष्ट्रीय शिक्षा नीति NEP 2020 में आकलन के संदर्भ में विद्यार्थियों के लिए किस प्रकार का प्रगति पत्र असेसमेंट जो है आपका टूल वो किस तरह से प्रस्तावित किया गया है। तो यहाँ पे ऐसे में प्रगति, ऐसे प्रगति पत्र यानी कि आपके यहाँ पे रिपोर्ट कार्ड टाइप आप समझ सकते हैं इसको, इसकी बात हो रही है जिसमें विद्यार्थी के प्रदर्शन को अन्य की तुलना में सापेक्ष किया गया हो। तो अन्य की तुलना तो भाई करनी ही नहीं है हमें यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद है वर्ष पर्यंत पेपर और पेंसिल परीक्षण में विद्यार्थियों के प्रदर्शन का प्रगति पत्र, तो ऐसा भी जो ये टर्म एंड एग्जाम होते हैं इनकी बात तो पहले ही यहाँ पे नहीं हो रही, ठीक है। अब तो आपके फॉर्मेटिव असेसमेंट की बात होती है। इसके बाद है आपका 360 डिग्री बहुआयामी प्रगति पत्र, योगात्मक एक आयामी प्रगति पत्र। तो इसका राइट आंसर है वो है आपका 360 डिग्री बहुआयामी प्रगति पत्र, ठीक है। इसमें कौन इस, इसमें तीन चीज़ें और दी गई थी, अगर आपने देखा होगा। 360 डिग्री जो आपका ये यहाँ पे असेसमेंट होगा, बच्चा खुद सबसे पहले सेल्फ खुद को इवेल्युएट करेगा, उसका जो पीयर ग्रुप होगा यानी कि उसका सहपाठी होगा या जो उसके फ्रेंड्स होंगे, क्लास के अन्य बच्चे होंगे, वो भी उसको क्या करेंगे, इवेल्युएट करेंगे, ठीक है। तो पीयर ग्रुप कह सकते हैं आप इसमें यहाँ पे। और इसके अलावा जो टीचर होगा वो भी बच्चे को क्या करेगा, इवेल्युएट करेगा। इस तरह का जो यहाँ पे प्रगति पत्र है वो 360 डिग्री बहुआयामी मल्टी डायमेंशनल होगा, ठीक है। यानी कि बच्चा खुद भी असेस करेगा, उसके फ्रेंड्स भी उसे असेस करेंगे और टीचर तो करेगी करेगी, ठीक है। तो इस तरह से ये चीज़ है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये वाला ऑप्शन और इससे बहुत ज़्यादा प्रश्न पूछे जाएंगे आगे। प्रश्न नंबर 19, क्वेश्चन नंबर 19 है आपका, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में प्रस्तावित समग्र समग्र 360 डिग्री बहुआयामी उन्नति पत्र को क्या दर्शाना चाहिए? यानी कि जो ये 360 डिग्री का आपका प्रगति पत्र है वो क्या दर्शाएगा, ठीक है, या उसको क्या दर्शाना चाहिए, ये बात की गई है। तो यहाँ पे क्या है, विद्यार्थियों के प्रदर्शन को दूसरे प्रदेशों में विद्यार्थियों के अंकों से तुलना, अगेन तुलना है यहाँ पर, तो ये आपका गलत हो जाएगा। इसके बाद है विद्यार्थियों की संज्ञानात्मक, भावात्मक व मनोगत्यात्मक आयामों में प्रगति, ठीक है। तो ये जो साइकोमोटर स्किल और साइकोमोटर एस्पेक्ट्स की बात हुई है ये आपकी क्या है यहाँ पे सही है, ठीक है, बिल्कुल यही बात हुई है कि जो आपका 360 डिग्री आपका जो रिपोर्ट कार्ड होगा उसमें क्या होगा, बच्चे के संज्ञानात्मक, भावात्मक, मनोगत्यात्मक जो आयाम है उसके प्रगति को यहाँ पे दर्शाया जाएगा, ठीक है। इसकी जगह आपका साइकोमोटर वर्ड भी लिखा हुआ आ सकता है, ठीक है। तो ये वाला आपका करेक्ट हो जाएगा। बाकी ऑप्शंस भी हम देख लेते हैं एक बार। विद्यार्थियों के संज्ञानात्मक क्षमताओं के अनुसार सही पहचान कर 8 बिंदु श्रेणी पैमाने पर नामांकन, ठीक है, तो ये भी नहीं है सही, क्योंकि हमारा जो रिपोर्ट कार्ड है या हमारी जो शिक्षा है उसमें लचीलेपन की बात हुई है, मानकीकरण की बात ही नहीं हुई कि भाई ये 10 चीज़ें यहाँ पे लिख दी, ये चीज़ें बच्चे को आती हैं तो तो बच्चा पास है वरना नहीं है, ठीक है। तो ऐसी यहाँ पे बात हुई ही नहीं है। इसके बाद लास्ट ऑप्शन क्या कह रहा है, विद्यार्थी के अवधारणाओं में कमियां जिन पर अभिभावकों को मेहनत करनी है, तो ऐसा भी कुछ नहीं है, तो आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में प्रस्तावित बदलाव है, क्या है भाई, मानकीकरण से लचीलापन, ठीक, रचनात्मक से योगात्मक, हो सकता है आपको सही लग रहा हो। रचनाओं की समझ केवल परीक्षाओं के लिए, तो पहले ही गलत हो जाता है। बहुविषयकता से कठोरता, ठीक है, तो कठोरता, अब ये थोड़ी है कि बहुविषय से कठोरता बच्चों को सिखाएंगे हम। अब ऊपर के दो ऑप्शन देख लेंगे हम। मानकीकरण से लचीलापन आपका यहाँ पर सही है। मानकीकरण पहले जो स्टैंडर्डाइज चीज़ें होती थी उससे हमें फ्लेक्सिबल चीज़ों को अपनाना है, ठीक है, फ्लेक्सिबल तरीके से चीज़ों को अपनाना है। ऐसा जो स्टैंडर्डाइज तय किए हुए थे, होते थे पहले कि भाई ये चीज़, ये पेपर दिया है बच्चे ने, इसमें पास है बच्चा तो पास है, वरना क्या है, फेल है, ये होता था ना पहले। तो ये चीज़ें नहीं हैं। अब चीज़ों को फ्लेक्सिबल बनाया जाएगा, लचीला बनाया जाएगा कि सिर्फ आपका पेपर पेन वाला जो एग्ज़ाम है उसके बिहाफ पर आपका इवेल्युएशन नहीं होगा, और भी चीज़ें और भी एस्पेक्ट्स को जो है उनको शामिल किया जाएगा। उसकी स्वच्छता कैसी है, उसकी नैतिकता कैसी है क्लास में, वो कैसा बिहेव करता है, उसका फिजिकल या फिर कॉग्निटिव डेवलपमेंट कैसा है, चीज़ों को लेके किस तरह से बच्चा रिएक्ट करता है, हर एक चीज़ शामिल होगी उसमें, ठीक है। तो ये जो है मानकीकरण से लचीलापन बिल्कुल सही है। यहाँ पे जो बात हुई है रचनात्मक से योगात्मक मूल्यांकन, ये उल्टा है, ठीक है, योगात्मक से रचनात्मक है, ठीक है। अगर ये ऐसा लिखा होता तो ये भी सही होता। तो यहाँ पे जो है आपका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। और रचनात्मक योगात्मक मूल्यांकन के बारे में आपको पता ही होगा, आगे क्वेश्चन आएगा तो मैं वहां पर आपको ये फिर से बता दूंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 21, नई शिक्षा नीति 2020 के संदर्भ में S E D G S socially and economically disadvantage जो ग्रुप्स हैं उनकी बात हुई है। सामाजिक और आर्थिक रूप से वंचित वर्ग जो है उसके लिए हम क्या वर्ड यूज करेंगे यहाँ पर, जो एब्रीवेट वर्ड यूज करेंगे एस ई डी जी एस, ठीक है, के अंतर्गत कौन से समूह आते हैं, ये पूछा है कि S E D G H S जो समूह है इसमें कौन से समूह आते हैं इस ग्रुप में, ठीक। तो नीचे लिखे गए हैं आपके, पहले बच्चे यहाँ पे समझ लें कि किस तरह से हैं चीज़ें। नीचे लिखा है अनुसूचित जाति व जनजाति वर्ग, तो अनुसूचित जनजाति जाति वर्ग वो है कि भाई किसी भी तरीके से जो है उनको वंचित रखा गया है, ठीक है। तो यहाँ पे ये शामिल हैं इसमें। विभिन्न भौगोलिक स्थिति के लोग, विभिन्न भौगोलिक स्थिति के मतलब कोई गांव से है, शहर से है या किसी ऐसी जगह से है जो वंचित है तो वो भी इसमें शामिल हैं। अमीर गर, गरीब वर्ग ये भी इसमें शामिल हैं। तो आपका उपरोक्त सभी ये आ जाएगा, ठीक है। तो ये इसकी फुल फॉर्म भी आ सकती है आपको, आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि भाई इसमें कौन से कौन से लोग शामिल हैं या किस वर्ग को इसमें शामिल किया गया है। तो सिर्फ आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग ही नहीं, आर्थिक सामाजिक रूप से कमज़ोर वर्गों को इसमें शामिल किया गया है। तो ये सब आप देख लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 सामाजिक आर्थिक रूप से वंचित समुदायों से आने वाले विद्यार्थियों के लिए इस अवधारणा को प्रस्तावित करती है। क्या करती है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये सवाल, ये पहले पूछा जा चुका है पहली बात तो ये CTET में, ठीक है। जो ये वर्ग है आपका जिसकी अभी हमने बात करी थी एस ई डी जी, ठीक है, आर्थिक रूप से जो आपका वंचित वर्ग है इसके लिए किस अवधारणा को प्रस्तावित करती है। क्या इन्हें रटकर सिखाना है, पाठ्यचर्या मूल्यांकन का मानकीकरण करना है, तो मानकीकरण की बात पहले ही गलत है, रटना भी गलत है। प्रदर्शन उन्मुख परीक्षण ठीक है। और उसके बाद है संदर्भित व अर्थपूर्ण पाठ्यचर्या। तो भाई जो बच्चे वंचित वर्ग से हैं, ठीक है, किसी भी तरह से वंचित हैं, वो मान लीजिए किसी भौगोलिक स्थिति से हैं या सामाजिक आर्थिक कैसे भी हैं, तो उनको संदर्भित संदर्भित व अर्थपूर्ण पाठ्यचर्या हमें प्रोवाइड करानी है। कैसे, मतलब कि उनके उनकी जो टीचिंग है या उनका जो अधिगम है वो उनसे कनेक्ट करना चाहिए, उनको इंगेज करना चाहिए, उनका पाठ्यचर्या या उनको जो चीज़ें पढ़ाई जा रही हैं वो इस तरह से कनेक्ट हों कि उनको चीज़ें समझ में आएँ। अब किसी तरह से कोई बच्चा भौगोलिक स्थान से वंचित है, ठीक है, किसी बहुत ही ऐसे गांव से आता है जहां लाइट भी नहीं आती कभी, ठीक है, या फिर जहां कभी कोई स्कूल ही नहीं था, कुछ इस तरह से है, तो भाई ऐसे बच्चे को आप कंप्यूटर नॉलेज देंगे तो डायरेक्ट या कंप्यूटर का एग्जाम्पल देंगे तो वो कैसे उस चीज़ को जो है कनेक्ट कर पाएगा, ठीक है। तो ऐसा बच्चे को अब अधिगम ऐसा होना चाहिए ताकि वो खुद को उसे कनेक्ट कर पाए, ठीक है। तो ये चीज़ आपकी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगी, option number D. Next question है आपका, किसकी अध्यक्षता में नई शिक्षा नीति के विकास के लिए समिति ने मई 2016 में रिपोर्ट प्रस्तुत करी? तो सबका आंसर होगा डॉक्टर के कस्तूरी रंगन, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए आपका नहीं है, आपका बी सही है, ठीक है। यहाँ पर मैंने इसलिए डाला है क्योंकि आप क्या है कि अध्यक्षता वर्ड देख के सीधा आपने क्या किया है, आपने मार्क कर दिया ए को, तो ए, और क्योंकि ए पहले भी लिखा हुआ है, आपने बाकी ऑप्शन पढ़ेंगे ही नहीं, तो यहाँ पे जो है आपके डॉक्टर के कस्तूरी रंगन अध्यक्ष रहे हैं। लेकिन यहाँ पे 2016 की बात हुई है कि जब जब 2016 में पहली बार रिपोर्ट प्रस्तुत की गई थी इसकी, तो उसके अध्यक्ष थे उस समय स्वर्गीय टी एस आर सुब्रमण्यम, ठीक है, ये थे। इसके बाद जब इनका स्वर्गवास हो गया उसके बाद डॉक्टर के कस्तूरी रंगन को इसका अध्यक्ष बनाया गया था, जिन्होंने अपनी रिपोर्ट आपको पता ही है 2019 में जो है प्रस्तुत की थी। तो ये दोनों नाम आपने ध्यान में रखने हैं कि जो इसके रहे हैं अध्यक्ष वो रहे हैं डॉक्टर के कस्तूरी रंगन। लेकिन अगर बाई चांस आपसे पूछा जाता है, ये आपको एज दे दी जाती है, वो टाइम दे दिया जाता है, 2016 की बात होती है, तो आपके कौन रहे हैं, आर सुब्रमण्यम रहे हैं, ठीक है, ये ध्यान रखना है आपने। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर 24, NEP 2020 के अनुसार छात्र के सर्वांगीण विकास को चार चरणों चरणों में विभाजित किया गया है। तो भाई ये चार चरण कौन से हैं, ठीक है, इससे आपका फिर से जो है आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। यहाँ पे है आपका प्रारंभिक, मूलभूत, मध्य, माध्यमिक, तो यहाँ पे आप देख लीजिए इसको, और आपका सही जवाब कौन सा है, आपका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट है। मूलभूत हो गया आपका फाउंडेशनल स्टेज। हिंदी वाले बच्चे हिंदी में भी याद रखेंगे और इंग्लिश में भी याद रखेंगे, ठीक है, क्योंकि जो चीज़ें हैं बहुत बार डायरेक्ट इंग्लिश के टर्म्स जो हैं वो हिंदी में लिख के दे दिए जाते हैं, ठीक है। मूलभूत यानी कि आपका फाउंडेशनल स्टेज पाँच साल, प्रारंभिक यानी कि आपका प्रिपरेटरी स्टेज तीन साल, मध्य यानी कि मिडल स्टेज तीन साल और माध्यमिक यानी कि सेकेंडरी स्टेज आपका चार साल, ये इस तरह से है, ठीक है, फाउंडेशनल, प्रिपरेटरी, मिडल और सेकेंडरी, तो ये आपका करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
आपसे इस तरह से ना एज भी पूछ लेगा, ठीक है, यहाँ पे कौन कौन से साल हैं, यहाँ पे कौन से साल है, यहाँ पे और यहाँ पे, या फिर क्लास कौन कौन सी है, जैसे यहाँ पे आपकी क्लास टू तक है, यहाँ पे आपकी क्लास थ्री टू फाइव है, यहाँ सिक्स टू एट है, सिक्स टू एट है और यहाँ नाइन टू ट्वेल्थ है। तो ठीक है, ऐसे भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट है आपका राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार छात्र शिक्षक का अनुपात क्या है? तो इसका सही जवाब है आपका ऑप्शन नंबर ए, थर्टी रेशो वन, यानी कि तीस बच्चों पर एक टीचर का होना अनिवार्य है। और इसके अलावा जैसे कि हमने पीछे भी बात करी थी आपकी, ये बात करी थी S E D G S, ठीक है, यानी कि जो सामाजिक और आर्थिक रूप से वंचित वर्ग है, वहाँ अगर वर्ग है तो ऐसे जगहों पर जो टीचर और बच्चों का अनुपात है वो होगा क्या आपका twenty five is to one, यानी कि पच्चीस बच्चों पर एक शिक्षक होगा। तो ये दोनों चीज़ों का ध्यान रखना है। यहाँ पे नॉर्मल पूछा है तो आपका फर्स्ट सही है, लेकिन अगर यहाँ पे कंडीशन होती कि सामाजिक और आर्थिक रूप से वंचित वर्गों का जो शिक्षक और छात्र का अनुपात है वो क्या होगा, तो आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होता। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के तहत सकल नामांकन अनुपात को वर्ष किस वर्ष तक 100% करने का जो है टारगेट रखा गया है? तो देखिए वैसे ये टारगेट हर साल हर बार रखा जा, जा चुका है, पहले भी रखा जा चुका है, लेकिन अभी जो नई शिक्षा नीति है आपकी इसके अकॉर्डिंग इसका जो रेशियो है हंड्रेड परसेंट करने का सकल अनुपात का वो आपका 2030 रखा गया है। ठीक है, अब ये सकल नामांकन आपको पता ही होगा, इसका मतलब है पहली बात तो आपके तीन से अठारह वर्ष तक की जिस तरह से बात हुई है बच्चों की शिक्षा की, तो तीन से अठारह वर्ष तक के सभी बच्चे जो स्कूल जाने योग्य हैं, ठीक है, ये सभी बच्चे स्कूल जाने योग्य हैं, तो सभी बच्चे जो हैं वो स्कूल में पढ़ रहे हों, उनका इनरोलमेंट हो चुका हो, वो स्कूल पढ़ने जाते हों। ठीक है, तो ये है आपका हंड्रेड परसेंट सकल नामांकन आप इसको कहेंगे। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये सवाल। नेक्स्ट है, विद्यार्थी के आकलन के लिए राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 द्वारा निम्न में से कौन सा उपकरण या विधियां प्रस्तावित की गई हैं? तो जिस तरह से प्रश्न है अब क्या है कि आकलन के लिए पूछा है, ठीक है, इवैल्यूएशन या फिर असेसमेंट के लिए पूछा है कि कौन सी विधियां जो है वो इस न्यू NEP में शामिल की गई हैं या प्रस्तावित की गई हैं। भूमिका अदा करना, ठीक है, रोल प्ले बिल्कुल सही है। समूह में कार्य करना बिल्कुल सही है, बच्चा पीयर ग्रुप में सीखेगा, पोर्टफोलियो बनाना भी सही है और आपका परियोजना प्रोजेक्ट भी बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे सारे जो हैं आपके सही हैं, तो ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो बड़े प्रश्नों को देखकर घबराएं ना, इनको पढ़ें, बहुत आसान होते हैं इस तरह के प्रश्न। सभी स्तर पर एक भाषावाद का अभ्यास किया जाना चाहिए, तो पहले ये तो हो ही जाएगा गलत, ठीक है। सभी एक भाषा की तो पहली बात बात ही नहीं हुई, ठीक है, और सभी स्तरों पर भी नहीं हुई, ठीक। उसके बाद है रटकर सीखने और परीक्षा के लिए सोखने सीखने पर जोर दिया जाना चाहिए, तो ये भी बिल्कुल गलत है। दिव्यांग विद्यार्थियों के लिए प्रौद्योगिकी के प्रयोग को हतोत्साहित किया जाना चाहिए, बिल्कुल गलत है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका शिक्षार्थियों को उनके सीखने के पथ और कार्यक्रम को चुनने के लिए लचीलापन प्रदान किया जाना चाहिए, तो बिल्कुल सही है। जैसे कि हमारी मानकीकरण से लचीलेपन की बात हुई है, वो यहाँ पे इस चीज़ को जस्टिफाई कर रही है ये लाइन कि जो मानकीकरण से लचीलापन है हमें उसकी तरफ जाना है। तो विद्यार्थियों को सीखने के लिए हमें क्या है, इस तरह का उन्हें इन्वायरमेंट देना है कि चीज़ें बच्चा सीख सके, ठीक है। ये नहीं है कि अगर बच्चा किताब से नहीं सीख पा रहा या उसको एक बार समझ नहीं आ रहा तो बस हम आगे बढ़ गए, नहीं, हमें डिफरेंट और विधियों से या फिर अन्य तरीकों से उसको वो चीज़ सिखानी है, उस चीज़ का प्रोसेस जो भी है वो कंप्लीट कराना है, ठीक है। उस चीज़ का अधिगम कराना है जो भी आप टॉपिक बच्चे को करा रहे हैं, ठीक है। तो मानकीकरण से लचीलेपन की बात है, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी है जो वो करेक्ट है। अगर आपने पढ़ा होगा तो बिल्कुल पता चल रहा है कि ऊपर वाले जो है वो गलत हैं, ठीक है। तो इस तरह के प्रश्नों को देख के आपने परेशान नहीं होना। नेक्स्ट है आपका राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 बच्चों के मूल्यांकन के लिए डैश और डैश के समावेश को प्रस्तावित करती है, ठीक है। यहाँ पे बात हुई है आपके मूल्यांकन की, इवैल्यूएशन की। तो मूल्यांकन के लिए हमने पढ़ा था 360 डिग्री बहुआयामी प्रगति पत्र है, जिसमें क्या है, बच्चा आ, क्या प्र, प्र, समावेश के लिए क्या प्रस्तावित है, परियो समूह कार्य व स्व आक, स्व आकलन, ठीक है, यानी कि बच्चा समूह कार्य करेगा और सेल्फ इवेल्युएशन करेगा, ठीक है जी। परियोजना मानकीकृत, परियोजना मानकीकृत क्या है, मानकीकृत वाला ऑप्शन अपने आप गलत हो जाएगा, ठीक है। परीक्षा मानकीकृत परीक्षा यानी कि स्टैंडर्डाइज जो आपकी एग्जाम्स होते हैं वो, तो यहाँ पर ये वाला ऑप्शन गलत है। मानक निर्देशित, मानदंड निर्देशित परीक्षा, तो यहाँ पे निर्देशन और परीक्षाओं की तो आपको पता ही है, किसी भी तरीके से स्टैंडर्ड जो एग्जामिनेशन है उसको यहाँ पे डिनाई किया गया है खासकर, ठीक है, इवेल्युएशन के लिए। तो यहाँ पे जो है हमारा ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है। आपका जो आपका ग्रुप लर्निंग है वो और स्व आकलन दोनों चीज़ें जो हैं वो हमारी सही हैं मूल्यांकन के लिए और समावेश को प्रस्तावित करती हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 किसकी ओर बदलाव का प्रस्ताव रखती है? ठीक है, किसकी ओर रखती है भाई? सीखने के लिए अधिगम, रटकर सीखने की प्रक्रिया गलत है, पाठ्यक्रम विषय वस्तु में वृद्धि गलत है, कम करने की बात हुई है उल्टा, ठीक है, बढ़ने की बात नहीं हुई, कम करने की बात हुई है। और मानकी मानकीकरण तो स्टैंडर्डाइजेशन की बात भी यहाँ पर नहीं हुई, तो सीखने के लिए अधिगम।
बच्चा क्या सीख रहा है, कैसे सीख रहा है, ठीक है, उसको लची जो, जो भी सिखाना है बच्चे को वो मानकीकृत यानी कि स्टैंडर्डाइज ना हो, चीज़ जो भी बच्चे को चीज़ें सिखाई जाए या फिर उसका इवेल्युएशन हो, ये सभी चीज़ें लचीलेपन की ओर हमें यहाँ पर बताती हैं कि अब जो चीज़ें हैं वो बिल्कुल बदल चुकी हैं। ठीक है, तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति किसकी ओर बदलाव का प्रस्ताव प्रस्ताव है? सीखने के लिए अधिगम। ठीक है, तो यहाँ पे हमने जितने भी प्रश्नों को हल किया है, यहाँ पे मैंने एक बार की भी दे दी है आपको, आप देख लेंगे। यहाँ पे हमने किए हैं कवर आपके NEP 2020 के जो प्रीवियस ईयर थे CTET के वो, और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं आपके वो। ये प्रश्न जो ऐसे हैं कि आपकी किसी ना किसी परीक्षा में आने ही आने हैं। आप CTET दे रहे हैं, आप htet दे रहे हैं, यूपी टेट दे रहे हैं, DSSSB की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी एग्जाम दे रहे हैं, ठीक है, इस तरह के प्रश्न ही आपसे पूछे जाएंगे। आपसे डायरेक्ट बहुत कम इस तरह के पूछे जाएंगे कि भाई अध्यक्ष कौन था या कौन सी शिक्षा नीति थी या कितने साल बाद आई, ये चीज़ें सबको पता होंगी, बेसिक नॉलेज है, सब सबको पता होगा। लेकिन जो फैक्ट्स हैं, समझ पर आधारित प्रश्न हैं, उसी तरह के आधारित प्रश्न यहाँ पर हमसे अब पूछे जाते हैं। जिस तरह से आपने सारे क्वेश्चंस को देखा तो इसी तरह के प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। ठीक है, तो इनकी प्रैक्टिस आप कर लें। अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा NEP 2020 का, जो कि मैंने यहाँ पे डिटेल वीडियो बनाया है आपकी राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 का, उसमें चीज़ों को लिखा है, जो आपका 108 पेजेस का डॉक्यूमेंट था आपका NEP का, उसको एब्रीवेट किया है, उसको समराइज़ किया है, तो एक बार आप वो भी देख लेंगे तो आप बहुत अच्छे से, अगर आप पहले आप उसको देख लेंगे उसके बाद इस वीडियो पर आएंगे तो आपको सारे प्रश्न जो हैं वो आप बिल्कुल सही यहाँ पर टिक कर पाएंगे, मार्क कर पाएंगे। ठीक है, तो एक अच्छी खासा जो टॉपिक है आपका वो रेडी हो जाएगा आपके एग्जाम के लिए। और ये बहुत ही ज़्यादा इसमें आपके प्रश्न, 4-5 प्रश्न तो आप मान के चलिए आने ही आने हर एक एग्जाम में। ऐसा नहीं है पेपर 1 में ही आना है आपने, पेपर 2 दे रहे हैं आप या पेपर 1 दे रहे हैं, दोनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।